क्या आप जानते हैं कि Sajid नाडियाडवाला को kick ke liye IIFA awards for best debut director मिला था? अरे उससे पहले क्या आप जानते हैं कि as a director Kick Sajid की पहली मूवी थी? तो क्यों industry में इतने सालों से होने के बावजूद Sajid 2014 में एज अ डायरेक्टर सामने आए थे? इसका जवाब आज हम आपको इस वीडियो में देंगे। तो चलिए चलते हैं कुछ ऐसे फैक्ट्स की तरफ जो शायद आज तक आपने नहीं सुने होंगे। तो नाडियाडवाला ग्रैंडसन एंटरटेनमेंट नाम का प्रोडक्शन हाउस बॉलीवुड का बहुत ही मशहूर और पुराना प्रोडक्शन हाउस है। Sajid famous film maker A K Nadiadwala के पोते हैं। ए के नाडियाडवाला ने मुंबई में खूब नाम कमाया था और वो सिनेमा के दीवाने थे। ए के नाडियाडवाला गुजरात के छोटे से गांव से मुंबई में आए थे, मगर उनके सपने छोटे नहीं थे। उन्होंने खूब नाम और पैसे कमाए और अपनी छाप इस बॉलीवुड की दुनिया में छोड़ दी। ऐसे में उनके कई थिएटर्स भी थे जो उस समय में बहुत ही चला करते थे। अब अपने दादाजी को Sajid देखते देखते बड़े हुए थे। वैसे तो Sajid सी ए हैं और उन्होंने एल एल बी भी की है, मगर बचपन से ही उन्हें फिल्मों का और फिल्मों की दुनिया का बड़ा ही शौक था। इसीलिए इतना पढ़ने लिखने के बाद भी वो एज अ प्रोड्यूसर अपनी कंपनी लेकर आए। और आज का वक्त ये है कि उनकी कंपनी इतनी बड़ी है और इस प्रोडक्शन हाउस में इतनी मूवीज़ बन चुकी है कि सालों सालों तक अब नाडियाडवाला ग्रैंडसन एंटरटेनमेंट का नाम हर कोई याद रखेगा। अब कमाल की बात यह है कि Sajid ने इस बॉलीवुड industry में कदम एज असिस्टेंट डायरेक्टर रखा था। जब वो महज 21 साल के थे तब उन्होंने जेपी दत्ता को गुलामी मूवी में असिस्ट किया था। ये उनका पहला ऑफिशियल काम था जो उन्होंने किया था और वो आज तक भी अपने सेट के फर्स्ट डे को भूले नहीं हैं। मगर उसके बाद उनका डायरेक्शन की लाइन में तो कुछ नहीं हुआ, लेकिन वो एज अ प्रोड्यूसर आगे आ गए। उन्होंने 1992 में जुल्म की हुकूमत नाम की मूवी को सबसे पहले प्रोड्यूस किया था। बस उसके बाद से उन्होंने कभी पीछे मुड़कर नहीं देखा। वो चाहे नई मूवीज़ हो जैसे टू स्टेट्स, हाईवे, छिछोरे को प्रोड्यूस कर चुकी हैं, तो उन्होंने कई क्लासिक मूवीज़ जैसे जुड़वा, मुझसे शादी करोगी और अनजाना अनजानी भी दी है। उनकी कई मूवीज़ ने उन्हें बहुत कमा के दिया तो कुछ फ्लॉप भी उनके हिस्से में आई। मगर उनका ये बिजनेस उन्हें आज की तारीख में सात मिलियन डॉलर की नेटवर्थ दे चुका है। उन्होंने खूब पैसे कमाए और आगे भी कमाने वाले हैं। बाद में उन्होंने अपने हाथ राइटिंग और स्क्रीन प्ले में भी दिया, मगर उनका kick को डायरेक्ट करने का बिल्कुल भी इरादा नहीं था। जी हाँ, kick Sajid की पहली मूवी थी जिसमें वो बतौर डायरेक्टर सामने आए थे।
इनफैक्ट आज तक भी उस मूवी के अलावा उन्होंने बिहाइंड द लेंस का जिम्मा नहीं उठाया है। उन्होंने हाउसफुल, हाउसफुल 2 जैसी मूवीज़ में एज अ राइटर काम किया है, मगर डायरेक्शन आज तक उन्होंने एक ही मूवी में किया है और वो थी भाईजान की मूवी, वो भी भाईजान के कहने पर। बिल्कुल दोस्तों, सलमान की पाक नज़र ने Sajid के अंदर छुपे डायरेक्टर को ढूंढ ही निकाला। सलमान और Sajid काफ़ी पुराने दोस्त हैं। उनकी दोस्ती जुड़वा मूवी के सेट पर हुई और फिर हर दिल जो प्यार करेगा के सेट पर गहरी हो गई। इसका ये मतलब है कि ये दोनों 20 साल से भी ज़्यादा एक दूसरे को जानते हैं और दोस्त मानते हैं। ऐसे में भाईजान तो अपने पसंदीदा लोगों को वैसे भी पुश करते ही रहते हैं कि वो कुछ ना कुछ नया करे, तो उन्होंने बस इस बार पुश किया था Sajid Nadiadwala को। Sajid ने बताया कि भाईजान यानी Salman Khan ने उन्हें बहुत बार ऑब्जर्व किया था कि जब जब वो एज अ प्रोड्यूसर सेट पर आते थे तो वो मूवी के डायरेक्टर से बात कर कभी उनका काम समझने की कोशिश किया करते थे तो कभी उन्हें सजेशंस भी देते थे। ऐसे में उन्हें समझ आ गया कि Sajid को भी डायरेक्शन का क्रेज तो है। बस फिर क्या, जब kick की स्क्रिप्ट बन रही थी और Sajid भाईजान से बात कर रहे थे तब सलमान ने उन्हें कह दिया था कि वो इस मूवी को डायरेक्ट करेंगे। पहले तो Sajid को लगा कि सलमान मजाक कर रहे हैं, मगर फाइनली सलमान ने बता दिया था Sajid को कि वो क्या चाहते हैं। सलमान ने अपने डिफेंस में ये कहा कि वो हमेशा रियल टैलेंट को सपोर्ट करते हैं और उनको स्पॉट भी तुरंत कर लेते हैं, और इस बार उन्होंने Sajid के अंदर छुपे डायरेक्टर को ढूंढ निकाला। इतना ही नहीं, Sajid ने kick के लिए स्क्रीन प्ले भी दिया था। ये भी पहली बार ही था जब Sajid स्क्रीन प्ले भी ऑफिशियली कर रहे थे। इसका यही मतलब है कि भाईजान ने उन्हें इतना कन्विंस किया था कि वो kick के लिए बहुत सीरियस हो गए थे कि उन्होंने हर जिम्मेदारी अपने कंधों पर ले ली थी। ये सही भी था। kick के लिए Sajid को बेस्ट डेब्यू डायरेक्टर की कैटेगरी में कई अवार्ड्स मिले थे और kick बॉक्स ऑफिस पर भी कमाल कर गई थी। Sajid ने खुद की सक्सेस का श्रेय भाईजान को दिया, जिसके बाद अब वो और भी मूवीज जैसे हाउसफुल 5 और kick 2 को डायरेक्ट करने के लिए तैयार हैं। उन्हें वो पुश चाहिए था जो उन्हें भाईजान ने थोड़े सालों पहले दे दिया था। तो क्या आप भी मानते हैं कि सलमान रियल टैलेंट को यूँ या यूँ कहे कि असली हीरो को पहचान लेते हैं? कमेंट करके हमें ज़रूर बताएं। हम फिर मिलेंगे एक नई वीडियो के साथ, तब तक खुश रहिए एंड सेफ रहिए। Bye bye.